हम ब्रम्ह चारडी रूप की भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं दूजे नोराते में इसके रूप को ध्याते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम ब्रम्ह चारडी रूप की भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं दूजे नोराते में इसके रूप को ध्याते हैं, हम कथा सुनाते हैं नोरातों का त्यों हार भगतों को लगाएं पार ब्रम्ह चारडी का मतलब तो तपकी चारडी हैं भगतों को अपनी माता यह पार तारडी हैं लाजा दक्ष प्रजापति के घर पूर्व जन्म था हुआ बोले नातिक संग किया था माता सतीन विवाह लेकिन दक्ष न यक्ग में कर दिया भोले का अपमान हवन कुंड में कूद के दे दी माता सतीन जान फिर तो ही माले के घर में यह पुत्री बन आई पारवती गौडा और सैल की पुत्री कहलाई दर्शन करने इनके नारद जी चले आते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नो राते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नो रातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नारद जी ने आकर के माता को किया नमन बोली गौरा मुनिवर क्या है आने का कारण नारायन नारायन कर वो लगे है फिर मुसका ने बोले मैं क्या बतलाओं मा आप तो सब कुछ जाने जानता हूँ मैं सिव संकर को आपने बरना है बड़ा कठिन पप लेकिन इसके लिए तो करना है करके घोर तपस्या आप सिव संकर को पाओगी तपका आचरन करने वाली माता कहलाओगी इतना कहकर नारद जी तो लोट ही जाते हैं पावन कठा सुनाते हैं दूजे नोराते में इसके रूप कुध्याते हैं हम कठा सुनाते हैं नोरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नोरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार इनके पिता को हो गई इनके विवाह की जिनता पारवती का खोजन वर एक पंडित को भेजा दसों तिसाओं में वह पंडित घूमके आया है कोई योग वर पारवती के लिए ना पाया है बोली पारवती है पंडित जाओ तुम के लास स्यूसंकर है मेरा वर जो करता वही निवास कहने से गवरा के पंडित है कैलास पे आये देखा के एक योगी बैठा वहां पे ध्यान लगाए देखके बूढे बाबा को पंडित घब राते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नोराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नोरातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार फिर पंडित ने जा करके है सुको किया नमन बोले सुहे पंडित बतलाओ आने का कारण बोला पंडित राजा हिमाले के यहां से मैं आया पुत्री पारवती का विवाह आपसे करना चाहा जिद है पारवती की विवाह बस आपसे करना है बड़ा घोर तप पड़ जाए चाहे उनको करना है बैठ गई है तप करने जब तक आप ना माने अंतर यामी हो खुद ही भोले आप सब जाने अब माता की तप की कहानी तुम्हें सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नौराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नौरातों का त्यु हार भगतों को लगा ये पार नव रातों का त्यूं हार भगतों को लगाए पार जानत थी मा गवरा ऐसे स्यूना मानेंगे इसलिए वो करने तपस्या गई है जंगल में बैठ गई वाहध्यान लगा कर स्यूही स्यूधाए कई हजारों वर्सों तक बस कंद मूल फल खाए कंद मूल फल छोड़ दिये फिर खाए पत्ते बेल मा की महि मा मा ही जाने कैसा जब है खेल पेड से तूटे सूखे पत्ते खाने लगी माता गोर तपस्या इनके जैसी कौन है कर पाता देख के ब्रह्मा विष्णू चिन्ता में पड़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नौराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार सूखे पत्ते खाने से पड़ा इनका नाम अपरड़ा ठान लिया था माताने बस सिवको है वरना ऐसा घोर तप करने से हुई इनकी काया जर जर रही अटल अपने निश्चे पे रही घोर तप कर फिर तो माने खाने छोड़ दिये सूखे पत्ते भी बोले ब्रम्हा विश्णू यह संभो है आप से ही ऐसे घोर तपस्य आज तक कोई ना कर पाया ब्रम्ह चारणी नाम मात का तब ही कहलाया भोले नाथ को हम विवाह के लिए मनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नव राते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नव रातों का त्योहार भगतों को लगाए पार है वरदानिक स्यू संकर को पती रूप में पाओ फिर दोनों आए कैला सिप स्यू संकर को मनाने भोले तो भोले हैं इनकी माया यही है जाने खत्म हुआ है भोले अब तो बरसों का इंतजार करो विवाहब पारवती से जग का हो उद्धार कहने लग की भोले जैसी आपकी है इच्छा अग्या आपकी सपने में भी टाल नहीं सकता ब्रम्हा विष्णू के कहने से मान वो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नवराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार ब्रम्ह चाररणी रूप में माने ऐसा किया घुर्टप इस षिष्टी में ऐसी तपस्या किसी निना की अब तक तप का आचरन करने वाली यही माता है ब्रम्ह चारणी रूप का जो भी ध्यान लगाता है त्याग और तप में लगता मन उनका भटके ना कठिनाई जो कुछ आए तो शक्ती देती मा दूजे नो राते में इनके रूप को ध्याते है शक्ती दायन माता से वो शक्ती पाते है भक्ती पत से अपने मन को ना भटकाते है पावन कथा सुनाते है दूजे नो राते में इसके रूप कुध्याते है हम कथा सुनाते है नो रातो का त्योंहार भक्तू को लगाए पांग अपने हर एक जन्म में माने स्यूप को पाया है कभी सती कभी पारवती का रूप बनाया है आदी सकती है माता ये जग को तारने वाली यही सारता यही है लक्ष्मी और यही है काली नो रातों में नो दुरगा की पूझा की जाती है दूजे रूप में माता प्रम्ह चारणी कहलाती है बाए अंग बिराजे सूखे करती सेर सभारी भगतों को मा हर एक रूप में लगती है प्यारी धन्य भाग भगतों के दर्शन से हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नौराते में इनके रूप कुथ्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नौरातों का त्योहार भगतों को लगाएं पार ब्रम्ह चारणी रूप की जो भी करते हैं भक्ती कथिन परिष्थितियों से निपटने की मिलती शक्ती हे माता रानी देना बस इतना सिर्वार भूलू ना कभी नाम तुम्हारा मुझे रहे सदयार हंस राजरिल हन माता तेरी शरन में है आया अपनी क्रिपाद्रिष्थी की बस रखना तुम छाया डियस पाले ने महिमा ब्रम्ह चारणी की है गाई फोजी सुरेस की कलम से निकली है ये कविताई सुनकर महिमा भक्ति भाओं में सब बह जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नवराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का तोहार भगतों को लगाए पाल